अरे मैडम थोड़ा थोड़ा सीधा फेस कीजिए। ऐसे ही रहना ऐसे ही रहना।
कैमरे वाला स्टेज पर दुल्हन बनी बैठी डिम्पल की फोटो खींचने लगता है। तभी पीछे से चमचमाता मेकअप वाला चेहरा लेकर कविता आती है और उसके हाथ में सौ का नोट देती है। रख लो रख लो फोटो वाले बाबू, लक्ष्मी के लिए मना नहीं करते। अब सुनो, वो जो दुल्हन के बगल में बैठी है वो मेरी बेटी है, उसकी जरा दो चार बढ़िया बढ़िया फोटो निकाल दो।
जी अच्छा आंटी जी।
अरे आंटी किसको बोला, अभी तो मैं जवान हूँ, देखियो जरा मेरी दमकती त्वचा एकदम संतूर साबुन वाले प्रचार वाली नहीं लगती तुझको। कविता को भड़कते देखकर स्टेज से उतरकर सौम्या आ जाती है। माँ माँ कूल डाउन, सॉरी भैया सॉरी, चलिए आप माँ। सौम्या का नरम लहजा सुनकर शादी में आया आदर्श अपना दिल हार जाता है।
इस लड़की के बात करने का अंदाज भी कितना सॉफ्ट है। हाय, काश के ऐसी लड़की मेरी लाइफ पार्टनर बन जाए।
आदर्श की मुस्कुराहट देखकर कविता बहाने से उसके पास आती है। हेलो बेटा जी, how do you do, मैं बैठ जाऊं?
हाँ जी क्यों नहीं आंटी जी, बैठिए ना।
मेरी बेटी है। <laughs> देखकर मन में लड्डू फूटा ना, मैं भी उसकी शादी के लिए रिश्ते ढूंढ रही हूँ। दोनों में काफी देर तक बात चलती है। अगले दिन आदर्श अपने परिवार वालों के साथ सौम्या के घर आ जाता है। माँ, मैंने नहीं जाना ससुराल वसुराल, ये लोग मुझसे बर्तन मंजवाएंगे, सफाइयां करवाएंगे, ऊपर से सुबह शाम रात तीन टाइम सास ननद के ताने मैं नहीं झेल सकती। बेटी, सबको एक सा ससुराल थोड़ी ना मिलता है, क्या पता तेरे ससुराल वाले तुझे मायके से भी ज्यादा प्यार दें। अब चल तैयार होकर आ जा। ससुराल को लेकर हर लड़की के मन में डर होता है। सौम्या तैयार होकर चाय नाश्ता लिए हुए झिझकी झिझकी से आती है, जहां सुमन देखते ही पसंद कर लेती है। बहन जी, हमको आपकी लड़की पसंद है, आप तो बस जल्दी से मुहूर्त निकलवाइए ताकि हम चटमंगनी पटब्याह करके अपनी बहू को घर ले आएं। हाँ हाँ, ताकि बर्तन मंजवाओ, चूल्हा चौका करवाओ, जाने मेरा क्या होगा ससुराल जाकर। दोनों परिवार मिलकर शादी पक्की कर देते हैं, लेकिन जैसे जैसे शादी का दिन पास आता है सौम्या की बेचैनी बढ़ती है। बड़े धूमधाम से सौम्या और आदर्श सात फेरों सात वचनों के साथ शादी के बंधन में बंध जाते हैं। <laughs> माँ, अपना ख्याल रखना, तू भी अपना ख्याल रखना लाडो। समधन जी समधी जी, आज से मेरी बच्ची आपके घर की शोभा हो गई।
निश्चिंत रहिए समधन जी, बहू नहीं बेटी बनाकर रखेंगे।
दूल्हा दुल्हन गाड़ी में बैठते हैं, तभी जेठानी माधुरी का चार साल का बेटा जिद करके बोला, नहीं नहीं, मैं तातू के पास बैठूंगा।
क्या हुआ भाभी? काकू क्यों रो रही है?
देखिए ना देवर जी, आपके और देवरानी जी के साथ बैठने की जिद कर रहा है।
<laughs> तो आने दीजिए, जगह है तो अंदर।
मगर देवरानी जी को कोई तकलीफ तो नहीं? सौम्या ऊपर के मन से मुस्कुरा कर कहती है, नहीं नहीं जेठानी जी, भेज दीजिए ना, बच्चा तो है। मुझे पता है ये जेठानियां एकदम टेढ़ी खीर होती हैं, कहीं का बदला कहीं निकालती हैं, अगर मना कर देती तो। गाड़ी में जगह कम होने की वजह से काकू को दुल्हन अपनी गोदी में बिठा कर लाती है, जिससे गर्मी से वो चिढ़ जाती है। हाय राम, ये बच्चा है या भैंसा, कितना भारी वजन है, कुछ कह भी नहीं सकती। अब तो ससुराल वाली हो गई है सौम्या। ये कहते हुए सौम्या की आंखें नम हो गई। थोड़ी देर में ससुराल आ जाता है, जहां बड़े प्यार से उसका स्वागत होता है। सास आरती उतारती है तो जेठानी फूल बरसाती है और ननद बलाएं लेते हुए बोली, ओ मम्मी मर जावा गुड़ खाकर, कितनी सुंदर बाबी है मेरी तो। थु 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 थु, क्यों नजर लगा रही है मेरी बहू को गिन्नी? बहू का गृह प्रवेश कर, आज से इसे अपना ही घर समझना। भरे पूरे ससुराल वालों के बीच में भी सौम्या को मायके की याद आ रही है। अभी ये सब लोग गुड़ जितने मीठे बनकर दिखा रहे हैं, मगर सच तो यही है, ससुराल कभी मायका नहीं बन सकता। अच्छा बहू, अब तू जाकर आराम कर ले, थक गई होगी। आदर्श, बहू को ले जा।
जी माँ, चलो सौम्या।
दोनों पति पत्नी कमरे में आ जाते हैं, लेकिन ससुराल के पहले दिन को सोचकर नई नवेली बहू की नींद उड़ी हुई थी। मायके में तो मैं घोड़े बेच के सोती थी, मगर ससुराल में तो नींद ही नहीं आ रही। खैर तीन बज गए हैं, दिल कर रहा है सो जाऊं, मगर थोड़ी देर में उठना भी तो है। सूरज की किरण फूटने के साथ सौम्या साफ सफाई निपटाने के साथ नहा धो लेती है। हे भगवान, ये साड़ी पहनना तो बड़ी आफत है। प्लेट बैठ रहा है तो पल्ला नहीं बन रहा। उफ, काश कि ससुराल में जीन्स टॉप पहनना अलाउड होता, कितना अच्छा होता भगवान जी कि ससुराल में भी मायके सा होता। ये कहते हुए बहू की आंखें गीली हो जाती हैं। वो अपनी इच्छा को दिल में दबा लेती है। जैसे तैसे साड़ी लपेटकर सौम्या आड़ी टेढ़ी चलती हुई किचन में आती है, जहां सास जेठानी पहले से मौजूद थी, जिसे देख बहू काफी ज्यादा सहम सी गई। कहीं मैं लेट तो नहीं हो गई, कहीं सासू माँ रिमांड ना लगा दे। सौम्या का दिल जोरों से धड़कने लगा। मम्मी जी माफ कर दीजिए, मुझे देर हो गई, सॉरी सॉरी। अरे बहू, थोड़ी देर हुई और तू जल्दी क्यों उठ गई? कल की थकी हारी थी, पहले ही आराम से उठना था ना मेरा बच्चा। हे भगवान, सास की बोली में इतनी मिठास, इतनी इज्जत तो माँ ने भी नहीं दी। चार सहेली के आगे मेरी इज्जत का फालूदा कर देती थी। मैंने तो ससुराल मांगा था, मायका मिल गया। पता नहीं मेरे कौन से अच्छे कर्मों का फल है। ये सोचते हुए सौम्या खुश थी, लेकिन फिर नहीं नहीं सौम्या, ये तेरी आंखों का धोखा है। ये ससुराल वाले बहू के सगे कभी नहीं होते, एक ही थाली के चट्टे बट्टे होते, दो चार दिन में गिरगिट की तरह रंग दिखाएंगे।
माँ जी, खाने में क्या बनाना है? तभी ननद गिन्नी आकर फरमाइश जताती है। मैं बताती हूँ भाभी, मुझे सबकी पसंद नापसंद पता है। भैया को छोले पूरी पसंद है, पापा को आलू नान, मलाई चाप, मम्मी को टिक्की, दम आलू पुलाव और मुझको तो कढ़ाई पनीर। भाभी आप यही बना लो बस। हे भगवान, क्या जुल्म है, ऐसे चुभती जलती गर्मी के मौसम में इतनी लंबी चौड़ी फरमाइश दे दी। लाइए देवरानी जी, मैं भी आपका हाथ बटा देती हूँ। भौएं टेढ़ी करती हुई बहू जेठानी को देखकर मन में बोली, मुझे ना इस जल कुकड़ी जेठानी की नीयत ठीक नहीं लग रही, जितने की मदद नहीं करेगी उतना क्रेडिट लेगी। नहीं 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 जेठानी जी, मैं सब कर लूंगी। ये कहकर सौम्या उसे भेज देती है और पहली रसोई के पकवान बनाने लगती है। 45 डिग्री पारे में वह बेचारी पसीने में नहा धो जाती है। उसके हाथ पैर चेहरे से टप टप पानी की तरह पसीना बह रहा था। हे भगवान, ये गर्मी तो आलू की तरह उबाल रही है, हाय हाय हाय। चिक चिक करते हुए कभी वो सब्जी चलाती तो कभी हलवा तो कभी साड़ी संभालती। अब दो हाथों में कोई कितना ही कर लेगा। तभी हलवा जल जाता है और बहू रो जाती है। <laughs> कितनी मेहनत से हलवा बनाया था, सारा का सारा जल गया।
बहू, खाना बन गया हो तो ले आओ।
जी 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 पापा जी। क्या खिलाऊंगी ससुराल वालों को, सब्जी भी जल गई, हलवा भी। <laughs> माँ जी लगता है कुछ जल रहा है। दोनों देखने के लिए अंदर आती, जहां डर के मारे पहले से ही बहू की आंखें रो रो कर लाल सूजी हुई थी। हे भगवान, अब तो पक्का सासू माँ और जेठानी जी मिलकर मेरा जुलूस निकालेंगी, डांटेंगी, टेढ़े मेढ़े ताने मारेंगी वो अलग। लेकिन सुमन बहू को उठाकर उसके आंसू पोंछकर माँ जैसा लाड लड़ाती है। क्या हुआ मेरी बहू, क्यों रो रही है? खाना ही तो जला है, चल हट मैं बनाती हूँ। मम्मी जी आप मुझसे नाराज नहीं है? इसमें नाराज होना कैसा, कोई पेट में से सीख कर थोड़ी आता है, इंसान गलतियों से सीखता है। देखूं तो कैसा हलवा बनाया है। माँ जी हलवा तो जल गया है, खाने लायक नहीं है। तभी ससुर धर्मेंद्र रसोई में आते हैं।
अरे तो क्या हुआ, हम खाएंगे अपनी बहू के हाथ का हलवा।
पूरा ससुराल स्नेह प्रेम में रसोई की जमीन पर बैठ जाता है और सब उसी हलवे में से खाते हैं। लेकिन भूल चूक में सौम्या ने हलवे में चीनी के बदले नमक डाला हुआ था। बहुत ही बढ़िया हलवा बनाया आपने भाभी। सच में गिन्नी, मुझे भी खिलाओ। लेकिन गिन्नी कतराते हुए बोली, नहीं नहीं भाभी, आपके लिए नहीं है। सबका मुंह क्यों उतरा है, कुछ तो है। सौम्या ने जैसे ही अपना बनाया हलवा चखा तो सबका सोच कर रो पड़ी। आप लोग ये हलवा कैसे खा रहे हैं, कितना कड़वा है, उसमें नमक है। कोई दो दिन की आई बहू से इतना प्यार कैसे कर सकता है।
मैंने तो भगवान से ससुराल मांगा तो उसने मायका दे दिया, जहाँ ससुर के रूप में पिता, सास के रूप में माँ मिली, बड़ी बहन सी जेठानी, सहेली सी ननद, सारे रिश्ते मिल गए। बहू, ये घर हर तरफ से तेरे लिए तेरा मायका है, ससुराल नहीं। तुझे जो पहनना ओढ़ना है पहनना और झिझकने की भी जरूरत नहीं है। ये सुनकर बहू को तसल्ली होती है। आखिर में सौम्या अपना ससुराल बसा लेती है और खुशी खुशी रहने लगती है। मगर आज भी ससुराल का घर आंगन बहुओं के लिए बेड़ियां हैं, जहां एक लड़की का हर दिन घुटते हुए बीतता है। काश कि हर लड़की के लिए उसका ससुराल उसका मायका बन पाता।